जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जबलपुर आर्मी जीडी भर्ती पेपर का सेक्शन बी। सेक्शन ए जो है हम वो कल अपलोड कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। तो ये है दोस्तों original paper Jabalpur RO headquarter Jabalpur, sorry दोस्तों आरओ हेडक्वार्टर जबलपुर की जो आर्मी भर्ती हुई थी उसका ये पूरा का पूरा हमारे पास में पीडीएफ फाइल है। तो इस पेपर में हम सेक्शन ए जिसमें जनरल नॉलेज के एक से पंद्रह तक सवाल थे हम कल कर चुके हैं अपलोड इस वीडियो को। आज हम करेंगे दोस्तों सेक्शन बी जिसमें सामान्य विज्ञान के सोलह से तीस तक क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, सॉरी क्वेश्चन नंबर सोलह है, what is the percentage of blood in human body. मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है? ठीक है, तो मनुष्य के शरीर में दोस्तों रक्त की मात्रा कितनी होती है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सेवन परसेंट। ठीक है, मनुष्य के शरीर में जो रक्त की मात्रा होती है वो सात परसेंट होती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों आपका, one horse power is equal to, एक हॉर्स पावर किसके बराबर होता है? ऑप्शंस आपके इस प्रकार हैं, तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों आपका यहाँ पर ऑप्शन बी सात सौ छियालीस वाट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन है आपका, human bone is found in fibula. ठीक है, मनुष्य की हड्डी फेबुलर कहाँ पर पाई जाती है? ऑप्शंस आपके इस प्रकार हैं, तो क्वेश्चन नंबर एटीन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी पैरों में। ठीक है, मनुष्य की हड्डी जो फेबुला होती है दोस्तों वो कहाँ पाई जाती है? मनुष्य के पैरों में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ चलते हैं। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, what are the primary colours, प्राथमिक रंग कितने होते हैं? ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार आपके एग्जाम्स में ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो प्राथमिक रंग कितने होते हैं? प्राथमिक रंग होते हैं दोस्तों आपके तीन। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? ठीक है, जनरेटर कहते हैं, अमीटर कहते हैं, बैरोमीटर या फिर गैल्वेनोमीटर। तो विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति के लिए कहा जाता है दोस्तों जनरेटर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए जनरेटर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ चलते हैं। टाइफाइड किसके कारण होता है? वायरस, प्रोटोजोआ, प्रोटीन या फिर बैक्टीरिया। तो ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी बैक्टीरिया। ठीक है, टाइफाइड जो है वो बैक्टीरिया के कारण होता है। तो दोस्तों ट्वेंटी वन क्वेश्चन यहाँ पर हो चुके हैं। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है आपका, what are the basic units of life, जीवन के मूलभूत इकाई क्या है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सेल्स। ठीक है, यानी कि कोशिका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, what is the flash bulb bulb coil made of, flash bulb का तार जो होता है वो किसका बना होता है?
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए मैग्नीशियम, ठीक है। फ्लैश बल्ब का जो तार होता है वो बना होता है किसका, मैग्नीशियम का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ चलते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, सूर्य की किरणें पृथ्वी पर कितने मिनट में पहुंचती हैं? दोस्तों काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है और काफ़ी रिपीटेबल क्वेश्चन है, बार बार आपके एग्जाम्स में आता रहता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं ही अपने जो ओरिजिनल पेपर, आपको पता है कि मैं अपने चैनल पर ओरिजिनल पेपर ही कराता हूँ आजकल, तो इस क्वेश्चन को मैंने कई बार अपने चैनल पर देखा है, अपने पेपर्स में देखा है, जो कि किसी न किसी एआरओ में आए हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद कर लीजिए अच्छे से। सूर्य की किरणें पृथ्वी पर कितने मिनट में पहुंचती हैं? तो 24 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, आठ मिनट बीस सेकेंड में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 का ऑप्शन सी आठ मिनट बीस सेकेंड। और 25 नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन है हमारा, who was the first to discover the cell, कोशिकाओं की खोज सबसे पहले किसने की, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो 25 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए रॉबर्ट हुक, ठीक है। 26 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, मिट्टी में पौधे उगाने के लिए डैश का होना जरूरी है, ठीक है। तो मिट्टी में पौधे उगाने के लिए किसका होना जरूरी है? 26 नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन, ठीक है। अगर मिट्टी में नाइट्रोजन नहीं होगी तो पौधे उगाना मुश्किल, यानी कि बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। 27 नंबर क्वेश्चन है आपका, which of the following is used in thermometer, thermometer में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर है ऑप्शन ए पारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा, एच टू ओ टू किसका सूत्र है? एच टू ओ टू जो है वो किसका सूत्र है? तो क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ठीक है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, एच टू ओ टू, ठीक है। तो 28 और 29 और 30 दो क्वेश्चंस बचे हैं, लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबा दें। क्वेश्चन नंबर 29 है, प्रकाश वर्ष डैश मापने की इकाई है। प्रकाश वर्ष जो है वो किसके मापने की इकाई है? तो क्वेश्चन नंबर 29 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी दूरी। क्वेश्चन नंबर 30 है, what is the unit of resistance, प्रतिरोध की इकाई क्या है, ठीक है। तो 30 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी ओम। तो ये था दोस्तों सेक्शन बी, जिसमें 16 से 30 क्वेश्चन जनरल साइंस के थे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। ये था जबलपुर आर्मी जीडी भर्ती का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर। तो इसका सेक्शन ए जो है हम कल करा चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसको जाकर देख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।